हेलो फ्रेंड्स, मैं रीना राठौर। सबसे पहले मैं thank you बोलूँगी उन सबको जिन्होंने मेरी रेसिपी को लाइक किया, शेयर किया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। Thank you so much. आज मैं नई रेसिपी लेकर आई हूँ जो है vermicelli upma या semiya upma. ये एक क्विक ब्रेकफास्ट रेसिपी है जो 15 से 20 मिनट में रेडी हो जाती है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
एक कटोरी सेमिया ली है जिसे हम रोस्ट करेंगे। एक गाजर है कटी हुई, मूंगफली, मटर और इसके अलावा हरा धनिया, नींबू, दो मिर्च और करी पत्ता और हरा लहसुन भी आप ले सकते हो। एक कढ़ाई में एक से दो चम्मच तेल गरम किया। अब इसमें हम जो एक कटोरी हमारी सेमियाँ हैं उनको डालेंगे और रोस्ट करेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसको रोस्ट करेंगे। सेमियों को लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे लग सकती हैं। लगातार चलाते रहेंगे। सेमियाँ तीन से चार मिनट में रोस्ट होंगी। सेवैयाँ हल्की ब्राउन हो चुकी हैं। अब थोड़ी देर में हम इसमें पानी ऐड करेंगे। सेमियों में हम डेढ़ गुना ज़्यादा पानी ऐड करेंगे। जैसे हमने एक कटोरी सेमियाँ ली है तो इसमें हम डेढ़ कटोरी और पानी ऐड करेंगे, मीन्स ढाई कटोरी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हम पानी को सेमियों से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको ढक्कन लगा देंगे और थोड़ी देर के बाद चेक करेंगे कि हमारी सेवियां कुक हो चुकी हैं या नहीं। इसको हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो हमारी सेवियां जो है वो चिपक जाएंगी। पानी को छान लीजिए। सेमियों में ठंडा पानी ऐड करिए। ठंडा पानी डालने से जो हमारी सेमियां हैं उसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगी और सेमियां खिली खिली बनेगी।
ठंडा पानी डालने के बाद हमने सेमियों को साइड में रख लिया है। अब कढ़ाई में हम एक से दो चम्मच ते, तेल डालेंगे, रिफाइंड तेल। इसको थोड़ा सा गर्म करके जो हमारी कच्ची मूंगफली है वो हमने डाल ली है। हम मूंगफली को भी थोड़ा रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के बाद हम इसमें काली सरसों और जीरा ऐड करेंगे। सरसों के चटकने तक हम इसको फ्राई करेंगे। हमारी मूंगफली रोस्ट हो रही है। अब हम इसमें रफली चॉप्ड onion डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब ही इसमें हम मिर्ची जो हमने रखी हुई है, दो हरी मिर्च और तीन से चार करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता हम बिना काटे भी डाल सकते हैं। हम इसमें लाल मिर्च पाउडर और हल्दी ऐड करेंगे। इसको फ्राई करेंगे। अब कटी हुई सब्जियाँ जो हमने रखी हैं, मटर और गाजर, वो डालेंगे। इसमें हम मटर और गाजर के अलावा भी जैसे कैप्सिकम है, बीन्स है, वो डाल सकते हैं। इसके अलावा हम कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं। इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे जिससे कि सब्जियाँ थोड़ा सॉफ्ट हो जाएं। मैंने इसमें फ्रोज़न पीस डाले हुए हैं। तीन से चार मिनट सब्जियों को कुक किया। इसमें नमक ऐड किया।
सब्जियाँ कुक हो रही हैं। ढक्कन लगा दिया इसको। अब हम सब्जियों को देखेंगे। अगर ये कुक हो गई हैं तो इसमें सेमियाँ जो हमने रखी हैं उनको डाल देंगे। सेमियाँ एक दूसरे के साथ चिपकी हुई नहीं हैं, अलग-अलग हैं। अब सेमियों को के साथ हम सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने गैस लो की है। हमने अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें एक नींबू का रस डालना है। हमारा vermicelli upma बनकर तैयार है। अब हम इसमें हरा धनिया और हरी लहसुन काट कर डालेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने एक साथ दे रखे हैं। प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।